पहले MLM वाले और अब UPSC वाले YouTube पे इतना कुछ expose हो ही रहा है तो मैंने सुचा एक आद वीडियो मैं भी बना ही लेता हूँ इस वीडियो को प्लीज एंड तक देखिए और बाद में आप कमेंट कीजिए और अगर आप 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 हो तो ये वीडियो आपके लिए यूसफुल होगा कोई है आप मेंसी जो खुल के बात करना चाहेगा और पेशन अभी से स्टर्ट कर रहा है अभी आप स्टर्ट कर रहे हो उस जानकरी का क्या करोगे? आगे इन फिर्म काम आएगा ये तो आगे इन फिर्म काम आएगा? मलगा इन जॉब करने जाओगे तो एक काम आई गी जानकरी? ये सर आएगा बहाँ पर तो नहीं सर बस ये शोचली और जो फ़ड़म इंटक्शल और मेंटली ये सब डेवलप्ड हो जाएगा मैं आपको डेमोटिवेट नहीं कर रहा हूँ कहीं से भी एक प्रॉब्लम को हम समझने की कोशिश कर रहे है क्योंकि होने की पॉसिबिलेटी अल्मोस्ट जीरो परसेंट है यह आप भी जानते हो मैं भी जाता हूँ तो बेस्के स्सेरियो यह है कि अगर आपका हो गया तो बहुत ही बड़ी आ है नहीं वहां तो क्या प्लान है अभी सर बेक आपको सोचा नहीं यह भी इससे ही हो जाएगा सर इससे की हो जाएगा वो इसने कोई बैकप भी नहीं सोचा है अब मुझे बताओ कि आपने किया क्यों जोईं क्यों क्यों किया है बैगिंग का काम बहुत जाद है डैली में इतना मेरे आवा नहीं होता है तो यहां के लगताव उने इसका कुछ सोलुचिन होना चाहिए यह गलत है नहीं हमारे माइन में कहां से आ गई second misconception इस बच्चे का है कि वो poor की या society की help कर सकता है लेकिन problem यह है कि वो society की help अपने मर्ज़े से नहीं करेगा बलकि उसको बोला जाएगा वो policy implement करेगा ना कि बनाएगा और यह जो बात कहते है ना कि इतने percentage उतने percentage तो सर रिस्क नाम की भी कोई चीज होती है यह जो आप कहते हो कि percentage खराब है तो आप करना ही नहीं चीए लेकिन बहुत सारे factors play out करते है तो बस number के basis पे at least aspirants तो decision नहीं लेते है लाइफ में थोड़ी madness तो होती है और आपको मैं as an interviewer यह option देता हूँ कि आपको जॉब तो मिलेगी लेकिन वो करने को नहीं मिलेगा जो आप करना चाहते हो यानि कि क्या अभी Sandeep सर कहते है कि power or status के लिए आप यह exam ले रहे हो लेकिन here I will like to humbly disagree कि सर इंडिया में na social mobility के लिए और कोई option होता नहीं है तीन option होते हैं इंडिया में social mobility के लिए वो तीन option है English, exams और exit English मतलब आप English बोलो और ठीक ठाक बात कर लेते हो तो कोई ना कोई तो job आपको लग जाएगी exam यानि government exams और exit यानि देश छोड़के आप बाहर जाओ जो lower section होता है society का उसे socially upward mobility के लिए सिफ यही तीन solutions है and यह civil services उसमें से most tangible solution है exit करना सब के लिए feasible नहीं है और English भी यानि English सिफ English बोलना सीख के कई job लेके वो भी feasible नहीं है सच बोलो ना कि भाई मुझे पावर चाहिए मुझे और किसी चीज से कोई लेना देना नहीं सड़क पर जा करके बिखारियों की मदद करनी है अभी कर दो कौन रोग रहे हैं चलो ही काम करो मैं आपको offer देता हूँ देखते हैं कितनी मदद करते हो आप बिखारियों की आप जा करके अगले एक महिने तक बिखारियों की मदद करो सड़कों पे उसके लिए जो पैसा लगेगा मैं दूँगा आपको लेकिन आपको दिन में 12 गंटे काम करना हुगा और एक महिने तक आप यहां पर नहीं जा पाओगे जो भी आपकी कोचिंग है अब बोलो यह सर अब इंट्रेस्टिंग क्या हुआ जो सर ने offer दी थी ना उस बच्चे को उसने accept कर ली बट बाद में जब उन्होंने बुला कि कोचिंग नहीं जा पाओगे तब वो कहता है कि आरे नहीं यह तो नहीं हो पाएगा बेसिकली हर एक एक आस्पिरेंट जब स्टार्टिंग में होता है एक्जाम देने से पहले अट लीस्ट वो लोग जैनूरिनली काम करना चाते है वो लोग जैनूरिनली सोसाइटी के यह जॉब करते है तो यह बच्चा है तो इसे पता नहीं है अगर कोई पुराना अस्पिरेंट होता तो वो क्या बोलता कि यह एक बस एक जॉब है वन ओफ दे मैनी जॉब्स है अपवर्ट सोशल मोबिलेटी के लिए मुझे यह जॉब करनी है और मैं अपने लाइफ के ती बैक एंड फोर्ट चालु है बोलो आपके लिए इंपोर्टेंट क्या है यह कोचिंग या फिर मदद करना स्रडक पर जो भिखारी है उनकी अगर वो इंपोर्टेंट है तो कोचिंग अई भार में मैं आपको एक ऑप्शन दे रहा हूँ ओपन ऑप्शन देखते हैं आप य एक सेब करने के बाद में आपको जो सैर्री मिलेगी लेकिन दिन में बारा घंटे आपको वो करना परेगा जो आप कह रहे हो यानि बारा घंटे दिन में सुबह से ले करके रात तक विखारीयों की मदद करनी होगी बोलो ऐसा कौन से कौस है इसके एपके अंदर से आरह है अगर आ रहा है तो या फिर सच बोल दो के नहीं नहीं यह बिखारी बिखारी के तो सब बाते हैं मुझे कोई फर्ण नहीं पड़ता है मैं रेड लाइट में खड़ा हो तो बिखारी आता है मैं उसको बखा देता हूँ एक एक करके चीज़े सामने आ रही है तो बेसिकली अगर को यह जो सोशल मीडिया वाला पॉइंट है सोशल मीडिया वाला पॉइंट यह चाहिए था अब यहां तक वीडियो देखने के बाद मुझे लगा कि वो एंट्री एक्जिट वीडियो की बात करेंगे हमारे UPSC आस्परेंट्स देखते रहते हैं फेवरेट नाशनल पास्ट टाइम हो चुका है इंडिया का एंट्री एक्जिट वीडिया पे आपको कुछ ऐसे लोग दिख रहे हैं जिनको देख करके आपके माइंड में एक इमिज बनी हुई है कि अगर मेरे हो गया तो मेरी भी ऐसी लाइफ होगी और लाइफ कैसी है जो आपको दिखाई जा रही है जो एक्शल में नहीं है और व ले जी अब वो जो इंसान जोड़ रहा है उसके पैर पढ़ रहा है वो आपका बाफ है अब ये सहिं है का मन्य गल्त है अगर एक इनसान ने रेड लाइट जब करी है या कोई किया है तो उसको उसकी सजा दो ना रेड लाइट जं करने का चलान होता है कै 你 grtake 200 वे वहा कमेंट देखना तो उस पर लोगों ने काफी नेगेटिव कमेंट कियोंगे उस ओफिसर पर बेसिकली बच्चे सोचल मीडा से इंस्पायर तो होते है बट जैसे मैंने ऊपर बोला एंट्री एक्जिट वाले टाइप के वीडियो से होते है या फिर वो अभी जो मुवी आई है 12th fail उस टाइप की स्टोरी से इंस्पायर होते है अरे कोचिंग वालो को क्या चाहिए वो तो छोल दो वो तो एक अलगी गेम है और बहुत इंट्रस्टिंग गेम है अगर वाप समझ पाऊ तो वो अगर किसी में भी थोड़ा सा भी दिमाग होगा तो वो समझ जाएगा कि ग एसे UPSC क्रैक करोगे ये गिस जिस भी बेवकूफ ने बोला है ना 4 करोड उसका C-set तो कभी ने निकलेगा जवाब दो 20,000 इंटू 2,00,000 कितना हुआ एक साल का 400 करोड रुपे वो कोचिंग वाला गमा रहा है चाहे आपका हो या ना हो जाइन करते वक्त आप में इतना भी दम नहीं है कि जा गरके उस कोचिंग वाले से पूछो कि ये टॉपर्स को छोड़ो जो आप में को 2-4 नाम बता रहे हो जिनका आपके कोचिंग के थू हुआ है मुझे exact number दो कि पिछले साल कितने लोगों ने आपके यहां से किया उसमें से कितनों का हुआ और कितनों का नहीं हुआ actually यहां पर भी एक mistake है क्योंकि एक बच्चा कभी भी एक कोचिंग को लगाता ही नहीं वो current affairs एक कोचिंग से पढ़ेगा वो test series एक का लेगा वो बार में interview सब को देगा interview preparation के लिए सब के mock interview देगा तो इसलिए यह जो percentage वाला चीज है वो useful नहीं है having said that आपको success rate देखना चाहिए coaching का but जो coaching actual में genuinely किसने start की है वो भी देख सकते हो जैसे अगर कोई student है और वो आपको सिखा रहा है तो वो जादा useful होगा आप किसी एक हजार बच्चों के classes में से सीखोगे and honestly आपको मैं बता हूँ तो यह जो UPSC की coaching है न उसमें और IIT JEE की coaching में एक basic difference है वो क्या difference है UPSC की coaching online हो सकती है बट IIT JEE की online नहीं हो सकती क्यूंगी जब advance के आप question करोगे तो उसमें आपको doubts आएंगे and वो doubts solve करने के लिए on the spot solve होने चीए and उसके लिए teacher के साथ physically होना important है and UPSC का majority चीज उसमें कुछ ऐसा rocket science तो है नि कि समझ में नहीं आएगा at the end आपको याद ही करना है facts है जो कि आपको याद करने है अब बले वो fact आप गधे की तरह रटो या फिर smartly रटो facts ही है कि तो कोई बताता नहीं है न अपने बारे में तो reality पता करो कि इसके लमरे अंदर होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए इंपोर्टेंट है या नहीं होनी चाहिए पहली बात तो भो लो ऐसा info देंगे ही नहीं क्योंकि वो नहीं चाहते कि नेगर्टिव अर्केटिंग हो कोईशन पूछ तो सीखो हम जा करके वां पर क्या कहिंगे कि हमें रेफरेंस दो ऐसे किसी का जिसका हो गया है क्या मैं उनसे बात कर सकता हुआ अपकी कोईशन को जोई करने पहले पहले है और करो बात अब बात करने त्यार बएठे अब बट बढ़ी आई जी बग़गी आ अब वो फेल हुआ या पास हुआ दोनों केस में बहुत जादा प्रोबाविटी है कि वो कोचिंग की बुराई नहीं करेगा रीजन यह है कि हमारे बायस बन जाता है कि मैंने वो चीज जैसे मैंने वो कोचिंग ली है तो वो अच्छी है मेरा नसीब खराब था इसलिए नहीं हुआ तो यह चीज वर्क नहीं करेगी कि आप किसी स्टूडेंट से पूछो आपको खुद ही उनके लेक्चर्स देखके या कोचिंग किसने चालू की है वो आज तक उसने खुद ने भी कभी एक्जाम निकाली है या नहीं वो सब देख तो मुझे बस दस ऐसे लोग का नंबर दे दो जिनका नहीं हुआ है वहां पर जो बच्चे पढ़ रहे हैं अगर बहर आप जा करके एक दिन के लिए जस्टूशी करो वहां पर बार खड़े हो जहां पर पान की दूकान उगी चाए की दूकान होगी वहां पर जा करके उन बहुत कुछ आपको समझाए चाहो तो बहुत कुछ पता कर सकते हो वह अलग बात है कि हम करते नहीं